हाई फ्रेंड्स वेलकम टू सिराई सीखो एटू जैड यूटुब चैनल फ्रेंड्स आज इस वीडियो में हम सीखेंगे के कुर्ती में एक बोटनेक डिजाइन कैसे बना जाता है बहुत ही सुन्दर सा बोटनेक डिजाइन तो दोस्तों सबसे पहले हमने इसकी कटिंग कर ल इस कपड़े को औरेव कर लेना है तो और इसकी पटिया निकाल लेनी है दो लगबग सवाइंच यह लगेगी गले में और एक पट्टी और हमें निकालनी है धाई इंच चोड़ी तो हमने धाई इंच पर निशान लगा लेना है तो ठीक है फ्रेंड्स डिजैन कैसे बनेगा वो आपको आगे पता चलेगा चलिए चलते हैं मसीन पर पहले हमने यह जो औरे पट्टी निकाली थी यह श्टैचेबल है हमने यह गले में लगा लेनी है किस तरह से लगा लेनी है सबसे पहले हमने यह फ्रेंट के गले को इस तरह से रखना है और यह पट्टी लगानी है इस तरह से यह हाप पैर का इसमें मार्जन लेना है पट्टी को हलका खिंच के रखना है और नीचे वाले को ज़्यादा खिंचना नहीं है हलका लूज रखना है तब ही अच्छा बोटनेक बन पाएगा अब हमने इसको ऐसे फोल्ड करके सिलाय लगा लेनी है मारे इसे पाएगा मारे श्यूण करें थाएगा ठीक है फ्रेंड्स यह देखिए गोला इसमें बहुत ही अच्छी दरीके से आ चुकी तो हमने कैसे करा पहले हमने इसको पट्टी को लगा फिर उसको बाहर को पलटके यह सिलाई लगाई तो यह औरेव थी इसलिए बहुत ही अच्छी इसकी गोला यह आ गए यह देखिए ठीक है अब इसको एक से डख देते हैं और यह जो पट्टी हमने डाहिंच वाली काटी थी इसपे सिलाई लगाएंगे दोस्तों इसलाई तो हमारी लग चुकी अब हमने क्या करना है यह जो मार्जा ने इसको इस तरह से इस तरह चीर के इस पे प्रेस कर ले दिये तो चलिए मैं प्रेस कर देता हूँ तो फ्रेंड्स यह मैंने चीर दिये प्रेस से अब हमने इसको पलट देना है अब फिर से इस पर प्रेस करनी है ये देखे पल्टा जा चुका है तो फ्रेंड्स ये हमारी पट्टी त्यार हो चुकी है अब हमने इसको गले पे लगा लेना है दोस्तो हमने इसकी फ्रिल बनानी है किस तरह से बनानी है आप देखते जाएए हमने इस तरह की डब्या बना लेनी है इस तरह से हमने इस तरह से बनानी है हमने इस तरह से बनानी है हमने इस तरह से बनानी है झाल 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 तो दोस्तों ये हमारी फ्रिल तो बहुत अच्छे से लग चुकी है ये यहाँ पर ऐसे टाक दिये जाएंगे और ये मोती गोल्डन कलर के हर एक फ्रिल के बीच में इस तरह से आएगा तो ठीक है फ्रेंड्स और एक काम और करना है हमने इस पर आप कितनी भी इसको डिजाइन से हाइलाइट कर सकते हैं हमने एक लेस लगानी है यहाँ पर गोल्डन कर लगे ताकि इन मोतियों से इसकी मैच ही हो सके तो चलिए मैं लेस लगा लेता हूँ झाल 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 तो दोस्तों यह लेज भी हमारी लग चुकी है अब हम इस कुर्टी को बना लेते हैं और उसको बाद में बताऊँगा आपको किस तरह से इसमें मोती लगाने है ठीक है फ्रेंड्स तो फ्रेंड्स हमारी यह कुर्टी बिल्कुल तियार हो चुके यह देखे बहुत ही सुनतर कुर्टी बनिये अब हमने यहां पर बस रिपीस को ठाकना बाकिए और मोती लगाना तो चलिए मोती लगा लेते हैं तो फ्रेंड्स मोती कैसे लगाने हैं यह सुई में हमने डबल धगा डाल लिया है तो हमने यह इसके बीच में से ऐसे सुई को निकालना है बिल्कुल बीच में से यहां से फिर ऐसे टांका उठाना है उसके बाद इसमें हमें मोती पीरोना है सुई में फिर ऐसे फिर वापस गुसा देना है इस तरह से तो यह मोती इसमें लग चुका और नीचे जाके इसमें हमने टांके से पका कर देना है यह देखिए फिर दूसरी तरह पाना है दूसरी वाले डबी में यह डबी हमने बना रखिए फिर हमने ऐसे करना है फिर हमने यहां से इसको उठाना है फिर से हमने इसमें मोती डालना है फिर हमने यहां पर ऐसे लेना है फिर वापस जहां से हमने सुई को गुसाया था वापस ले जाना है और ऐसे खिश देना है तो यह देखिए मोती इसके बीच में आ चुका फिर नीचे पका कर देना है तो इस तरह से ही दोस्तों आपने सभी डब्यों में मोती लगा लेने हैं यह देखे हर एक डब्यों में मोती ऐसे लगा लेने हैं ठीक है फ्रेंड्स देखे फ्रेंड्स यह सभी मोती लग चुके हैं और डिजाइन बहुत ही सुन्दर बन चुका है दोस्तों अगर आपको ये डिजाइन की वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और लोग भी इसका फायदा उठा सकें तो ठीक है फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्श वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार झाल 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 झाल